भारत के गणतंत्र को सारे जग ने माना है। दशकों से खिल रही उसकी अद्भुत शान है। हर किसी के अधिकारों को सार संविधान है, इसलिए हर देशवासी को उसमें विश्वास है। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी दर्शकों का बीसीएन न्यूज के गणतंत्र की स्पेशल रिपोर्ट में मैं दिशा स्वागत करती हूँ। सबसे पहले तो आप सभी दर्शकों को मेरी और बीसीएन की संपूर्ण टीम की ओर से तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश भारत के लिए 26 जनवरी का दिन अहम है। इस दिन भारतीय संविधान लागू हुआ था। इस साल भारतवासी तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। देश की आजादी के बाद भारतीय संविधान का गठन हुआ था। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को संविधान निर्माता कहा जाता है, लेकिन बाबा साहेब के अलावा देश के संविधान के निर्माण में 210 लोगों का हाथ था। तो आज के इस स्पेशल रिपोर्ट में आइए जानते हैं गणतंत्र दिवस से जुड़ी संपूर्ण जानकारी।
लगभग दो दशक पुरानी इस यात्रा को सन 1930 में एक सपने के रूप में संकल्पित किया गया और हमारे भारत के शूरवीर क्रांतिकारियों ने सन 1950 में इसे एक गणतंत्र के रूप में साकार किया। तभी से धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक राष्ट्र के रूप में भारत का निर्माण हुआ और एक ऐतिहासिक घटना साकार हुई। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस की मध्य रात्रि में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर सत्र के दौरान राष्ट्र को स्वतंत्र बनाने की पहल की गई थी। इस सत्र की अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। बैठक में उपस्थित सभी क्रांतिकारियों ने अंग्रेज सरकार के शासन से भारत को आजाद करने और पूर्ण रूपेण स्वतंत्रता को साकार करने के लिए 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस के रूप में एक ऐतिहासिक पहल बनाने की शपथ ली थी। भारत के उन शूरवीरों ने अपने लक्ष्य पर खरे उतरने की भरसक कोशिश की और भारत सचमुच स्वतंत्र देश बन गया। उसके बाद भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई, जिसमें भारतीय नेताओं और अंग्रेज कैबिनेट मिशन ने भाग लिया। भारत को एक संविधान देने के विषय में कई चर्चाएं, सिफारिशें और वाद विवाद हुआ। कई बार संशोधन करने के पश्चात भारतीय संविधान को अंतिम रूप दिया गया, जो तीन वर्ष बाद यानी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को आधिकारिक रूप से अपनाया गया। इस अवसर पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने भारत के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। हालांकि भारत 15 अगस्त 1947 को एक स्वतंत्र राष्ट्र बन चुका था, लेकिन इस स्वतंत्रता की सच्ची भावना को प्रकट किया 26 जनवरी 1950 को इवेंट स्टेडियम जाकर राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया और इस तरह गणतंत्र के रूप में भारतीय संविधान प्रभावी हुआ।
भारत की आज़ादी के बाद 9 दिसंबर 1947 को संविधान सभा बनाने की शुरुआत की, जिसे दो वर्ष 11 माह व 18 दिन में बनाकर तैयार किया गया। इसी दिन भारतीय कांग्रेस सरकार द्वारा भारत में पूर्ण स्वराज को भी घोषित कर दिया गया था और उस दिन से 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है।
गणतंत्र दिवस के तीसरे दिन बीटिंग द रिट्रीट का आयोजन किया जाता है। इस आयोजन में गणतंत्र दिवस के आयोजन की आधिकारिक रूप से समापन घोषणा की जाती है।
26 जनवरी 1950 को भारत एक गणतंत्र देश बना था, यानी चुनाव के जरिए यहाँ की जनता तय करेगी कि उनका राजाध्यक्ष कौन होगा। लोगों को कई मौलिक अधिकार प्राप्त होंगे। ये हम सब जानते हैं कि गणतंत्र दिवस को खास बनाता है उस दिन मनाया जाने वाला जश्न, जिस पर हर भारतीय को गर्व होता है। इस दिन राष्ट्रपति द्वारा तिरंगा फहराया जाता है, 21 तोपों की सलामी दी जाती है जो जश्न में चार चांद लगा देती है। हालांकि क्या आपने कभी सोचा है कि किसी भी राजकीय जश्न में 21 तोपों की सलामी क्यों दी जाती है? अगर नहीं तो आइए जानते हैं।
तोपों को चलाने का इतिहास मध्ययुगीन शताब्दियों से शुरू हुआ। उस समय सेनाएं नहीं अपितु व्यापारी भी तोपें चलाते थे। हम आपको बता दें कि पहली बार 14वीं शताब्दी में तोपों को चलाने की परंपरा उस समय शुरू हुई जब कोई सेना समुद्री रास्ते से दूसरे देश जाती थी और जब वो तट पर पहुंचते थे तो तोपों को फायर करते थे, बताते थे कि उनका उद्देश्य युद्ध करना नहीं है। जब व्यापारियों ने सेनाओं की इस परंपरा को देखा तो उन्होंने भी एक देश से दूसरे देश की यात्रा करने के दौरान तोपों को चलाने का काम शुरू कर दिया था। परंपरा यह हो गई कि जब भी कोई व्यापारी किसी दूसरे देश पहुंचता या सेना किसी अन्य देश के तट पर पहुंचती तो तोपों को फायर करके यह संदेश दिया जाता था कि वह लड़ने के उद्देश्य से नहीं आए हैं। उस समय सेना और व्यापारियों की ओर से सात तोपों को फायर किया जाता था, परंतु इसका कोई स्पष्ट कारण नहीं है कि सात ही क्यों फायर किए जाते थे। जैसे जैसे विकास समुद्री जहाज भी बड़े बनने लगे और फायर करने वाली तोपों की संख्या में भी वृद्धि हुई। सत्रहवीं शताब्दी में पहली बार ब्रिटिश सेना ने तोपों को सरकारी स्तर पर चलाने का काम शुरू किया और तब इनकी संख्या 21 थी। उन्होंने शाही खानदान के सम्मान तोपों को चलाया था और संभवित रूप से इसी घटना के बाद दुनिया भर में सलामी देने और सरकारी खुशी मनाने के लिए 21 तोपों की सलामी की रीत चल पड़ी। क्या आप जानते हैं कि 18वीं शताब्दी में अमेरिका ने इसे सरकारी रूप से लागू कर दिया था। पहली बार 1842 में अमेरिका में 21 तोपों की सलामी अनिवार्य कर दी गई थी और तकरीबन 40 साल बाद इस सलामी को राष्ट्रीय सलामी को सरकारी तौर पर लागू कर दिया गया। अठारहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी के शुरू होने तक अमेरिका और ब्रिटेन एक दूसरे के प्रतिनिधिमंडलों को तोपों की सलामी देते रहे और इसे सरकारी तौर पर मान्यता दी गई। हालांकि भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के माध्यम से इस परंपरा की शुरुआत हुई। किसे कितनी तोपों की सलामी दी जाएगी इसका एक नियम था। मसलन ब्रिटिश सम्राट को 101 तोपों की सलामी दी जाती थी, जबकि दूसरे राजाओं को 21 या 31 की। लेकिन फिर ब्रिटेन ने तय किया कि अंतर्राष्ट्रीय सलामी 21 तोपों की ही होनी चाहिए। आज़ादी से पहले भारत में राजाओं और जम्मू कश्मीर जैसी रियासतों के प्रमुखों को 19 या 17 तोपों की सलामी दी जाती थी।
भारत में अब गणतंत्र दिवस की परेड में हर साल 21 तोपों को लगभग 2.25 सेकंड के अंतराल पर फायर किया जाता है, ताकि राष्ट्रीय गान के पूरे बावन सेकंड में प्रत्येक तीन राउंड में सात तोपों को लगातार फायर किया जा सके। बता दें कि भारतीय सेना की सात तोपें सलामी देती है, हर तोप से तीन फायर किए जाते हैं। वहीं गणतंत्र दिवस पर सलामी देने वाली तोपों को पॉन्डर्स कहा जाता है, जो 1941 में बनी थी।
जब बात करें इस वर्ष के गणतंत्र दिवस की तो इस साल तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया जाने वाला है। इस खास मौके पर हर साल की भांति इस बार भी गणतंत्र दिवस के अवसर पर कुछ खास कार्यक्रम होंगे जिसे पूरा देश देखेगा। इस मौके पर 16 मार्चिंग दल, 17 सैन्य बैंड और विभिन्न राज्यों, विभागों और सशस्त्र बलों की 25 झांकियां प्रदर्शित की गई। सबसे खास बात यह है कि इस वर्ष की परेड में दो परमवीर चक्र और एक अशोक चक्र पुरस्कार विजेता भी भाग लिया।
गणतंत्र दिवस परेड के शुरू होने से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर माल्यार्पण करके सर्वोच्च बलिदान देने वाले सैनिकों को श्रद्धांजलि देने में देश का नेतृत्व करेंगे। परेड 2022 सुबह साढ़े दस बजे विजय चौक से राजपथ के पारंपरिक मार्ग से नेशनल स्टेडियम तक शुरू होगी और दोपहर 12 बजे विभिन्न राज्यों, विभागों और सशस्त्र बलों की 25 झांकियों के साथ समाप्त होगी। भारतीय सेना ने बताया कि गणतंत्र दिवस परेड 2022 में सेना का प्रतिनिधित्व घुड़सवार सेना की एक घुड़सवार कॉलम, 14 मैकेनाइज्ड कॉलम, 6 मार्चिंग टुकड़ियों और अपने विमानन विंग के उन्नत हल्के हेलीकॉप्टरों द्वारा एक फ्लाई पास द्वारा किया जाएगा। सेना के मैकेनाइज्ड कॉलम के एक पीटी छिहत्तर टैंक, एक सेंचुरियन टैंक, दो MBT Arjun MK I tank, एक एपीसी टोपस बख्तरबंद कार्मिक वाहक, एक बीएमपी आई पैदल सेना से लड़ने वाले वाहन और दो बीएमपी द्वितीय पैदल सेना से लड़ने वाले वाहन दिखाई देंगे। एक पचहत्तर बटा चौहत्तर पैक हॉवित्जर, दो धनुष हॉवित्जर, एक पीएमएस पुल बिछाने वाली प्रणाली, दो सर्वत्र पुल बिछाने वाली प्रणाली, एक एच टी सोलह इलेक्ट्रॉनिक युद्ध प्रणाली, दो तरंग शक्ति, दो इलेक्ट्रॉनिक युद्ध प्रणाली, एक टाइगर कैट मिसाइल प्रणाली और दो आकाश मिसाइल प्रणाली मैकेनाइज्ड कॉलम का भी हिस्सा होगी। भारतीय सेना की छह मार्चिंग टुकड़ी Rajput regiment, Assam regiment, Jammu Kashmir light infantry, Sikh light infantry, army ordnance corps regiment और पैराशूट रेजिमेंट की होगी। भारतीय वायुसेना और भारतीय नौसेना का एक एक मार्चिंग दल भी आरडीपी 2022 में भाग लेगा। बयान में कहा गया कि केंद्रीय अर्धसैनिक।
बलों से केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, केंद्रीय औद्योगिक पुलिस बल, सशस्त्र सीमा बल, भारतीय तटरक्षक बल और सीमा सुरक्षा बल के पाँच मार्चिंग दल परेड में भाग लेंगे। इस साल परेड में जल जीवन मिशन की एक झांकी दिखाई गई, जिसमें लद्दाख में रहने वाले लोगों के घरों में सर्दियों की मौसम के दौरान तेरह हजार फुट से अधिक ऊंचाई पर नल का स्वच्छ पानी उपलब्ध कराए जाने को प्रदर्शित किया गया। झांकी के अग्रभाग में जल की बूंद की एक आकृति दिखाई दी, जो हर घर जल की उपलब्धि को दर्शाती है। आईटीबीपी की एक पुरुष टीम और बीएसएफ की एक महिला टीम मोटरसाइकिल का प्रदर्शन किया। Lieutenant general Vijay Kumar Mishra, general officer commanding Delhi area, parade commander थी और major general Alok Kakar, chief of staff Delhi area, parade के सेकंड इन कमांड थे।
वीरों के बलिदान की कहानी है ये, माँ के कुर्बान लालों की निशानी है ये। यूं लड़ लड़ कर इसे तबाह न करना, देश है कीमती उसे धर्म के नाम पर नीलाम न करना। दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन की कड़ी मेहनत का नतीजा था कि हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ और आज इस संविधान को याद करने का दिन है। फिर एक बार आप सभी दर्शकों को तिहत्तरवें गणतंत्र दिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। नमस्कार।